लें जनाब, इस लेक्चर के अंदर मैं अभी आपको बताता हूँ कि generative ai को मैंने फ्यूचर लिख के कट क्यों किया हुआ है। कैसे? ऐसे। यहाँ पे लिखा है generative ai is future, लेकिन बिलीव मी फ्यूचर बहुत पहले यहाँ पे आ चुका है। यहाँ से मुराद है वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर लोगों को अवेयरनेस है AI की, लोगों को पता है कि generative ai क्या चीज़ है। पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और इधर जो हमारा साउथ ईस्ट एशिया है वहाँ पे भी पता है, लेकिन यूज़ हम बहुत कम कर रहे हैं। मैं ये कहूँगा generative ai is now. उसकी रीज़न क्या है? Generative ai के बेनिफिट्स मैं आपको बताता हूँ। This can automate the manual processing of writing content. जो हम दिन रात लगा के लगातार कंटेंट लिखने में लगाते थे और कंटेंट क्रिएटर की अच्छी खासी मार्केट हुआ करती थी फ्रीलांसिंग की दुनिया के अंदर, now you can do the same task by by actually using this G P Ts models या generative AI। तो आप वही काम generative ai के थ्रू कर सकते हैं, तो टाइम की बचत होगी। ये आपका जो ईमेल को रिस्पॉन्ड करने का टाइम है उसको भी बचा रहा है। This can improve the responses to specific queries. अगर आपके पास कोई स्पेसिफिक क्यूरी है, it can resolve like this. अभी चैट के अंदर एक मुझे कमेंट आया कि हमारे पास, अ, जो generative ai की मैंने बात की, जो वी ए ईज़ की बात की, वो कहते हैं कि जी इनकोड करके लेटेंट स्पेस में क्यों भेज रहे हैं वेरिएबल्स को और लेटेंट स्पेस से आगे क्यों नहीं भेज रहे। मतलब ये कि लेटेंट स्पेस से जनरेटर्स क्यों आ रहे हैं, इनकोडर्स एंड जनरेटर्स या डिकोडर्स क्यों सेपरेट हैं। तो भाई यही क्वेश्चन अगर आप चैट जीपीटी में लिखेंगे you will find an explained answer, ठीक है। फिर रियलिस्टिक फोटोज आप बना सकते हैं, जो भी इंसान काम कर रहे हैं वो सारा काम आप कर सकते हैं। And then you can actually simplify the process of creating content in particular style. आप अपने स्टाइल के अंदर भी लिख सकते हैं। So this is the power of generative AI. यही नहीं, इसकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं। अब ये लिमिटेशंस आपके लिए अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती हैं अगर आप इन पे फोकस करें। For example, generative AI does not always identify the source of content. ये इस वक्त सबसे बड़ा फ्लॉ है generative ai का कि आप अगर कुछ लिखते हैं ना, ये सोर्स ऑफ कंटेंट आपको नहीं देता। रीज़न क्या है आप बता सकते हैं? याद करें, तस्वीरों वाली मिसाल याद करें। एग्जैक्टली, वो तस्वीरों में से जो नाक कान और कपड़े वगैरह उतार के साइड पे किए थे ना काट के, उनसे नए इंसान बन रहे हैं। What if we can create the same image from that data? इसको बोलते हैं सोर्सेज। और जब सोर्सेज आपके पास ओरिजिनल होंगे then you can actually increase the power of generative, generative AI. क्यों? क्योंकि कॉपीराइट वही रहेंगे। फॉर एग्जांपल, अगर किसी बंदे ने एक म्यूजिक बनाया, उसका गाना हिट गया है या आर्ट बनाई है, वो आर्ट हिट हुई है, मैं उसके सिमिलर आर्ट घर पे बैठा AI के थ्रू बना रहा हूँ। जब तक हम इसको लेबल नहीं करेंगे then these kind of copyrights issues will pop up a lot. अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ।
ये बहुत चैलेंजिंग हो सकता है कि आप बाइसनेस ऑफ ओरिजिनल रिसोर्सेज जो है, अगर रिसोर्स पता भी कर लेते हैं, सोर्स पता भी कर लेते हैं किसी भी चीज़ का, अगर कोई आप टेक्स्ट लिखा है जैसे पेपर्स के रेफरेंस वगैरह पता भी कर लेते हैं, still it would be challenging कि आप बाइसनेस तो नहीं है आपके पास उसके लिए। मतलब पांच टेक्स्ट की बुक्स एक तरह की हैं, आपने टेक्स्ट कहाँ से लिया और क्यों लिया, तो बाइसनेस का इशू बन जाएगा। फिर realistic sounding content makes it harder to identify inaccurate information. समझ आई बात की? इतना रियलिस्टिक साउंडिंग कंटेंट होता है कि जब आप उसको वेरीफाई करने जाते हैं ना कि क्या ये इनएक्यूरेट तो नहीं है, वो लगता ही नहीं है। मतलब झूठ भी कमाल का बोलता है ये। समझ आई बात की? जनरेट का मतलब यही है ना, न्यू इन्फॉर्मेशन जनरेट करना। जब वो है ही generative ai तो इसने वो कॉन्टेक्स्ट तो वही नहीं ना रखना। सो इतना रियलिस्टिक साउंडिंग कंटेंट होता है कि बंदा समझता क्या बात है, क्या लिखा हुआ है। And then it can be difficult to understand how that how to tune for new circumstances, ठीक है। And then results can gloss over bias, prejudice, uh, prejudice and hatred. मतलब ये कि आप जब इससे कोई कंटेंट बनाते हैं, मिसाल के तौर पे मैं एमी चैट जीपीटी को बोल देता हूँ कि मुझे बताओ पाकिस्तान के अंदर फलां पार्टी अगर इख्तदार में अब आ जाती है तो वो क्या करेगी। जस्ट इमेजिन कि वो बाइसनेस की बेस पे आपको क्या क्या लिख के दे सकता है, ठीक है। सो आप कुछ भी करवा सकते हैं। वो एक मैं मिसाल देता होता हूँ कि गूगल के पास भी अब generative ai आ गई, आपने देखा होगा गूगल के ऊपर आजकल वो कह रहे हैं Gemini is freely available for you, Gemini का मॉडल आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप वहाँ पे लिखें ना मॉडल के अंदर कि जनाबे वाला फलां पार्टी अगर जीते तो ये अच्छा होगा, फलां पार्टी अगर ये जीते तो ये बुरा होगा, यानी कि प्रॉज एंड कॉन्स, तो वो कुछ भी बताएगा। जैसे एक मिसाल मैं देता हूँ, गूगल पे आप लिखें कॉफ़ी पीने के नुकसानात क्या क्या हैं, आपके पास थाउजेंड्स ऑफ पेजेस ओपन हो जाएंगे जहाँ पे आएगा कि ये भी नुकसान है, ये भी नुकसान है, ये भी नुकसान है, ये भी नुकसान है। सेकेंडली आप पूछते हैं जनाब कॉफ़ी पीने के फ़ायदे बताओ मुझे, तो उसने फ़ायदों की लिस्ट बता देनी। सो generative ai बेसिकली आपके कॉन्टेक्स्ट की बेस पे बाइस्ड भी होती है, ठीक है। It can not tell you negative connotation, और बहुत कम नेगेटिव कॉनोटेशन इसके लिए यूज़ होती हैं। So generative AI can be a big concern. अगर आप इन लिमिटेशंस को ओवरकम कर लेते हैं तो फ्यूचर में generative ai, आपकी जो generative ai है, it can have a bigger impact over million dollars industry जो इस वक्त चल रही है, ठीक है जी। देन हम चलते हैं आगे, कंसर्न्स कौन कौन से हैं। मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन आपके पास आती है, the information is difficult to trust क्योंकि हमारे पास सोर्स नहीं है। New kind of plagiarism introduce हो गया, ठीक है। मिसाल के तौर पे हमारे पास अगर फॉर एग्जांपल किसी क्रिएटर या आर्टिस्ट या किसी ओरिजिनल कंटेंट का सोर्स ही मौजूद नहीं है, so how can we actually check the plagiarism. समझ रहे हैं बात को, जैसे पेपर्स के अंदर होता है। So this is totally a new kind of plagiarism और nobody can detect it actually, ठीक है। It might disrupt existing business model जो ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। It makes it easier to generate fake news, आप फेक न्यूज़ कोई भी बना सकते हैं। And it can also be easier to claim that real photographic evidence of wrongdoing was just an AI generated fake. समझ आई बात की? मिसाल के तौर पे एक मैं आपको मिसाल दे देता हूँ, बड़ी आला मिसाल है।
कोई बंदे की आप रियल चोरी करते हुए भी तस्वीर या इमेज उठा लेंगे ना, उन्हें कहना है AI जनरेटेड है। आप क्या कर लेंगे? जितना मर्जी फोरेंसिक करवा लें, किसी को नहीं समझ आती कि ये रियल है या फेक है, क्योंकि हम लेबलिंग ही नहीं देते, कोई भी नहीं देता labelling. So whatever you are doing you can actually claim कि ये AI जनरेटेड फेक इमेज है, सही है। सो यूजुअली क्या होता है, क्राइम सीन की अगर वीडियो मिल जाए तो एडमिसेबल एविडेंस होता है वो, लेकिन अगर वही आप कह दें कि फेक जनरेटेड है और उसका प्रूफ ना, वो दूसरों के पास प्रूफ ना हो कि फेक जनरेटेड नहीं है, then you can do a lot of things. So believe me, it has a very bigger impact at this moment. It could impersonate people for more effective social engineering cyber attacks. मिसाल देता हूँ जी आपको, आपको अक्सर औकात फेसबुक पे मैसेज आया एक आपके दोस्त का, और वो आपसे कह रहा हो अचानक क्या हाल चाल है भाई, ठीक ठाक है, फिर थोड़ी देर बाद कि यार थोड़े से पैसे लगवा दो फलां अकाउंट में, और अक्सर वो फेक अकाउंट होते हैं। So basically they can impersonate fake people as well. मिसाल के तौर पे अभी मैं क्लास पढ़ा रहा हूँ, वो दिन दूर नहीं है कि मैं नहीं बैठा हूँगा, AI जनरेटेड कंटेंट बनेगा और मेरा मतलब एक किस्म का वीडियो के अंदर ही मेरी लिपसिंग भी मैच कर रही होगी, क्योंकि मेरे पास आवर्स ऑफ रिकॉर्डिंग है, and I can create new content based on the text जो AI जनरेट करेगी। यानी AI can generate real me teaching you guys. तो वो दिन दूर नहीं है, believe me, it could happen in 2024। And मेरा तो, अ, पूरा भरोसा है इस चीज़ पे, क्योंकि ल्यूमियर प्रो जो है वो आने वाला है, और ल्यूमियर के अंदर मॉडल के अंदर उन्होंने टाइम एंड स्पेस के अंदर वीडियो एडिटिंग की सलाहियत रखी है। So just imagine that I am speaking here, और ये तो पहले ही हो चुका है कि मैं urdu में पढ़ा रहा हूँ, मैं इंग्लिश में अपनी ज़ुबान को कर सकता हूँ, and I can actually match the lip sync as well. और कैप्शन AI की एक ऐप है, and there are many apps out there which can do these kind of things. So you can impersonate people, impersonate accents. अगर मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, I can teach गोरा people in English as well, ठीक है। वो हिशाम सरवर साहब की एक वीडियो आई थी ना, जिसके अंदर वो एक साइड पे urdu में बोल रहे हैं, दूसरी साइड पे इंग्लिश में बोल रहे हैं, and you can not actually see the difference between those two accents, और आपके लहजे में भी कोई रुकावट नहीं आती, वो सेम ही लगता है। So this is the power of generative AI. Okay जी, आगे चलते हैं कि generative ai के टूल्स कौन-कौन से हैं। अगर आपने टेक्स्ट जनरेट करना है तो आपके पास जीपीटी है, जैस्पर है, AI राइटर है एंड लेक्स है, and there are many other tools. Image generate करनी है then you have DALL-E 2, Midjourney and Stable Diffusion. Stable Diffusion free में है, डाली 2 भी चैट जीपीटी के अंदर इस वक्त आ चुका है, अगर आपके पास प्रो वर्जन है तो, प्लस वर्जन या प्रीमियम जो भी है। And then Midjourney is costly, लेकिन इसकी इमेज, मिड जर्नी की इमेज आप बिलीव मी इतनी कमाल की है कि बंदा अंदाज़ा ही नहीं कर सकता कि ये मिड जर्नी ने कैसे बनाई है, but you know that generative AI. फिर म्यूज़िक जनरेशन के लिए एम्पर है, डाटा बोट्स हैं, एंड देन म्यूजनेट है, एक म्यूजिक एल एल एम भी है, ठीक है। देन कोड जनरेशन के लिए कोड स्टार्टर है, कोडेक्स है, गिटहब को पायलट है, आप सभी को पता है, एंड टैब नाइन। ये चार पांच ऐसी चीज़ें हैं जो कोड को जनरेट करती हैं। Then voice synthesis tools include Descript, Listener and podcast dot A I. ये बेसिकली लिसनर को उन्होंने लिसनर बोला हुआ है, लिसनर, तो ये बेसिकली वॉइस सिंथेसिस टूल है। Then AI chip design tool companies include Synopsys and Cadence, Google and Nvidia. ये जो कंपनीज हैं they are actually making chips जिसके अंदर AI होगी। यार देखें, टूल्स आपको मिल गए, अब चिप्स आने वाली हैं, जैसे गैलेक्सी, सैमसंग गैलेक्सी के अंदर गैलेक्सी AI है ना, इस तरह की न्यूरल इंजन की चिप्स आने वाली हैं जिसके अंदर AI बिल्ट इन प्रोग्राम्ड होगी। जैसे चैट जीपीटी है, हो सकता है चैट जीपीटी वाले अपनी डिवाइस निकाल दें, जैसे गूगल है, हो सकता है गूगल वाले अपनी एक डिवाइस निकाल दें कि जो भी पूछना है सानू पूछो। And there are many things going on जो चिप के अंदर AI डिज़ाइन चिप टूल हो जाएंगे, AI चिप डिज़ाइन टूल हो जाएंगे जो बेसिकली आपके पास चिप के अंदर स्टोर हो जाएंगे, and then you, you can just wear and do anything. अब यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे अपनी वॉच दिखाऊं तो ये स्मार्ट वॉच है, इसके अंदर भी AI मौजूद है। कौन सी AI? Conversational AI. Conversational AI क्या होता है इसके बारे में हम देखते हैं, लेकिन उससे भी पहले दो चीज़ें आपको याद रखनी है। एक होती है generative ai, एक होती है प्रिडिक्टिव AI, एक होती है conversational AI. Generative AI new content देती है, प्रिडिक्टिव AI क्या करती है, in distinction to generative AI, ये पैटर्न ऑफ हिस्टोरिकल डेटा के बेस पे आउटकम्स को फॉर, फॉरकास्ट करती है। मिसाल के तौर पे मेरे पास generative ai का मतलब ये है कि मैं कुछ डेटा दूं और नई चीज़ बना लूं, generative ai, ठीक है, समझ आ गई है। अब चलते हैं प्रिडिक्टिव AI पे। प्रिडिक्टिव AI क्या करती है, पिछले ट्रेंड्स को और सारी चीज़ों को रीड करके फ्यूचर प्रेडिक्शन बता रही है। जैसे आपकी टाइम सीरीज एनालिसिस में वेदर फोरकास्टिंग आ गई, स्टॉक मार्केट की फोरकास्टिंग आ गई, आपका कोई क्लाइमेट चेंज के अंदर कोई फोरकास्टिंग है, कोई एग्रीकल्चर में फोरकास्टिंग है, whatever you want to predict for future और from the recent data, this is called predictive analysis. फिर आपके पास आती है कन्वर्सेशनल AI। कन्वर्सेशनल AI क्या है, आप किसी के साथ बात करें और वो आपको जवाब दे। मिसाल के तौर पे गूगल का, हे गूगल आप बोलते हैं तो वो ओपन हो जाता है। सीरी का जो एप्पल के अंदर है, आपके पास अलेक्सा है, आपके पास चैट जीपीटी के अंदर काफ़ी टूल आ गए हैं, टॉक टू चैट जीपीटी। अगर चैट जीपीटी की ऐप करो आप उसके साथ बात कर सकते हैं। सो ये conversational AI helps AI system like virtual assistants, chatbots and customer service apps interact and engage with humans in natural way. ये आवाज़ के थ्रू भी हो सकता है, ये टेक्स्ट के थ्रू भी हो सकता है, ये टेक्स्ट मैसेजेस के थ्रू भी हो सकता है। It uses techniques from N L P and machine learning to understand language and provide human-like text or speech responses. यहाँ तक क्लियर हो गया जनाब।
कैसे ये काम करती है, अब आपको मैं आगे लेके चलता हूँ। generative ai की बेस्ट प्रैक्टिस कौन सी है? जब भी आप कोई चीज़ जनरेट करें उस पर लेबलिंग ज़रूर दें कि ये generative ai से क्रिएट कर दें, ठीक है। अब जब भी आप कोई कंटेंट बनाएं उसकी एक्यूरेसी इंश्योर करें कि ये कहाँ से सोर्स है इसका, ठीक है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो generated ai रिजल्ट आपको दे रहा है ये बाइस्ड है या नहीं है, ठीक है। Then you have to check the double check the quality of AI generated code before using that. आपने ये नहीं करना कि चैट जीपीटी ने जो कोड दे दिया उठा के डाल दिया, नहीं, पहले कोडिंग सीखें। कोडिंग सीखने के बाद चैट जीपीटी का दिया हुआ कोड एक दफ़ा व्यू करें and then use that in your apps और आपकी नोटबुक्स के अंदर, ठीक हो गया। Then learn the strengths and limitation of each generative AI tool. आपको पता होना चाहिए, जैसे चैट जीपीटी सोर्स आपको अच्छा नहीं देता, ठीक है, आप, आप एकेडमिक राइटिंग के लिए इसे यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। दूसरी साइड पे हार्पा AI है जिसके अंदर चैट जीपीटी यूज़ करेंगे लेकिन आप एकेडमिक राइटिंग के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं। परप्लेक्सिटी डॉट ए आई है, ये दोनों कामों के लिए यूज़ हो सकता है। क्लाउड AI है एंथ्रोपिक का, ये भी आपके लिए एकेडमिक राइटिंग के लिए यूज़ हो सकता है। उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि हमारा रिसर्च टूल्स के ऊपर हमारी वेबसाइट पे जब आप जाएंगे, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, हमने वहाँ पे एक पूरे दिन की वर्कशॉप है जिसको एक कोर्स में कन्वर्ट किया है, which you can learn in, in, in the, on this weekend, totally free में है, AI tools का यूज़ इन रिसर्च राइटिंग। तो आप वहाँ पे जाके सीख सकते हैं कि रिसर्च राइटिंग के लिए AI tools कैसे यूज़ हो सकते हैं। But familiarize yourself also with common failure modes in results and work around this, ठीक है। अब generative ai business के अंदर कैसे इंपॉर्टेंट है, आपको पता है हर बिजनेस के अंदर AI है। आप कस्टमर एक्सपीरियंस को इम्प्रूव कर सकते हैं, आप create content on the fly, यानी कि विद इन नो टाइम आप कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं सोशल मीडिया के लिए, आप फैसिलिटेट कर सकते हैं क्लाइंट सर्विसेज को, आप पर्सनलाइजेशन को बूस्ट कर सकते हैं कि कौन सा कस्टमर क्या चाह रहा है, जैसे गूगल करती है आपको पर्सनलाइज्ड ऐड भेज के। Improve task efficiency, and then you can develop new products based on generative AI, and then you can also spur knowledge management, ठीक है। You can do a lot of things, you can learn a lot of things, and then you can use generative AI to do that. Who created generative AI? अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए तो जोसेफ वाइस वाइस बॉम वाइजनबॉम जो है इन्होंने क्रिएट किया था first generative AI in 1960s as a part of Eliza chatbot, ठीक है। और Ian Goodfellow demonstrated generative adversarial network GANs for generating realistic looking and sounding people in 2014। फिर आपके पास एल एल एम्स की सबसीक्वेंट रिसर्च आने लग गई है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आता है कि जनाब generative ai कौन-कौन सी जॉब्स खा जाएगी, इस पे हम अब बात करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, which is coming in few minutes.